श्री शिवाई नमस्तुभ्यम 15 अक्टूबर 2024 मंगलवार को आश्वीन माज के शुकलपक्ष का प्रदोश्वरत है मतलब आज है प्रदोश्वरत तो आप सफी को मेरी तरफ से प्रदोश्वरत की मंगल शुब कामना है भगवान भोले नात्वर माता पारवती की क्रिपा सद के साथ ही प्रदोश्वरत की संपूर्ण जानकारी आपको शेयर करने वाली हूँ इस वीडियो में इसलिए वीडियो को अंते तक जरूर देखिए और हां अगर वीडियो पसंद आ जाए तो इसे लाइक भी जरूर कीजिए क्योंकि आपके लाइक्स आपके कमेंट्स मेरे अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक तो जरूर ही किया कीजिए और बात करेंगे प्रदोश कालीन पूजा के शुब्भूर्द के बारे में लेकिन उससे पहले सुनते हैं बहुम प्रदोश व्रत की कथा एक नगर में एक व्रिद्धा रहती थी उसका एक ही पुत्र था व्रिद्धा की हनुमान जी पर गहरी आस्ता थी वह प्रत्येक मंगलवार को नियम पुर्वक व्रत रग कर हनुमान जी की आरातना करती थी एक बार हनुमान जी ने उसकी श्रद्धा की परिक्षा लेने की स महराज हनुमान जी जिन्होंने साधु बेश धारण कर रखा था बोले मैं भूखा हूँ भोजन करूंगा थोड़ी जमीन लीप दे वृध्धा दुविधा में पड़ गई अंतता हाथ जोड़कर बोली महराज लीपने और मिट्टी खोदने के अत्रिक्त आप कोई दूसरी आज्यादे मैं अवश्य पूर्ण करूंगी साधु ने तीन बार प्रतिग्या कराने के बाद कहा तू अपने बेटे को बुला मैं उसकी पीट पर आग जलाकर भोजन बनाऊंगा यह सुनकर वृध्धा घबरा गई परन्तु वह प्रतिग्या बद्ध थी उसने अपने भोजन बनाकर साधु ने वृध्धा को बुलाकर कहा तुम अपने पुत्र को पुकारो ताकि वह भी आकर भोग लगा ले इस पर वृध्धा बोली उसका नाम लेकर मुझे और कष्ट न पहुंचाओ लेकिन जब साधु महराज नहीं माने तो वृध्धा ने अपने पुत पुत्र को आवाज लगाई अपने पुत्र को जीवित देखकर वृध्धा को बहुत आश्चरे हुआ और वह साधु के चर्णों में गिर पड़ी तब हनुमान जी अपने वास्तिविक रूप में प्रकट हुए और वृध्धा को भगती का आशिरवात दिया प्रेम से बो हुर्त में तिथी प्रारंब हो रही है त्रेयोदिशी की और समाप्त हो रही है 16 अक्टूबर को सुबह 12 बसकर 19 मिनट पर ऐसे में सुर्योदे कालीन तिथी के अनुसार 15 अक्टूबर को मंगलवार के दिन प्रदोश कवरत रखा जाएगा और जब प्रदोश कवरत और बिमारीयों से मतलब रोग Touं से मुक्त य जाते हैं विशेश कर कोई लंबी विमारी से परिशान है तो एसे में आपके लिए भॉम प्रदोश अत्यानत्म हैं आर्थिक संपन्यता के लिए संतान की प्राप्ति के लिए भी प्रदोश कवरत बहुत महत्यपोण हैं तो भॉम प्रदोश के दिन प्रतेकाल जल्दी उठ जाएं उठ करनिते कर्मों से निवृत हो जाएं घर की साफ सफाई कर लीजिए इसके बाद आपको श्नान करना है फिर शुद्ध वस्त्रधारन करके भगवान सुर्यदेव को जल दीजिए और अपने घर के मंदिर में शुद्धिकी का दीपक जलाकर वेधे विधान से भगवान शिव की माता पार्वती की और जो भी देवी देवतापके घर म अवश्य ले लीजिए क्योंकि अगर आप वरत और पूजा का संकल्प नहीं लेते हैं तो आपकी पूजा का संपुर्ण फल नहीं मिलता वरत का संपुर्ण फल नहीं मिलता इसलिए संकल्प लेना अत्यनत आवश्यक है जैसे कि प्रदोश के वरत में भगवान शिव की मात आधना कर रहे हैं उसी प्रेकार सेerdमान छाल killer किजिए कजिए सुबह की पुज़ा पूर्ण करके आरती कर लिए और फिर शाम को आपको विशेश पूजित रूब से पूज आराधना करना है दिन में आप फलाहार कर सकते हैं और फिर शाम के समय प्रदोष काल से पहले आप सनान कर लीजिए, स्वच्छ वश्त्र धारन कर लीजिए और भगवान शिव के मंदिर जाकर उनका विदे विधान से पूजन कीजिए, मंदिर नहीं जा पाते हैं तो घर में भी पूजा कर सकते हैं, अगर आपके घर में शिव गंगाजल से अभी शेक कीजिए फिर इसके बाद बिल्य पत्र भांग धतूरा अक्षत पुष्पित्यादी जो भी चीजे आपके पास सुपलब्ध हैं भगवान शिव को एक एक करके सभी सामगरी अर्पित करें भगवान बोले नात को सफेद पुष्प और माता पार्वती को लाल पुषपरपित कीजिए माता पार्वती को आप चाहे तो सुहाक की सामगरी अर्पित कर सकते हैं और हां माता पार्वती को सिंदूर अवश्य अर्पित कीजिए और भौम प्रदोश है तो हनुमान जी को भी तिलक कीजिए भोगर पित कीजिए बूंदी के अगर आप गर्ज से परेशान है आर्थिक तंगी से परेशान है तो ऐसे में आपको रिण मोचक मंगल सोत्र का पार्ट भगवान शीव की पूजा करने के बाद जरूर करना है इससे आपको रोग रिण और शत्रों से भी मुक्ति मिलती है और आर्थिक तंगी भी दूर हो जाती है तो शाम के समय प्रदोश काल में विदिविधान से पूजा कीजिए मंत्रों का जब कीजिए व्रत की कथा सुनिए और इसके बाद आप चाहे तो अपना व्रत खोल सकते हैं और अब जानते हैं कि प्रदोश काल पूजा का शुब भूज़्ध का है देखिए प्रदोश के विशेश उपाई के बारे में देखिए मंगलवार को जब प्रदोश का वरत आता है तो अगर आप उस दिन गन्य के रस्य भगवान शिव का भीशेख करें तो इससे आपकी बहुत सारी समस्याओं से आपको मुक्ति मिल सकती है जैसे कि करज से परेशान है तो कर करेंगे तब आप जल में गुड डाल कर और अच्छे से मिला लीजिए फिर छान लीजिए उस जल को और फिर ये जो गुड का रस है इसी से भगवान शिव का भिशेख कीजिए उनसे प्रातना कीजिए रिण मोचन मंगल स्तोत्र का पाठ कीजिए तो निश्ची थी आपकी जो भी परेशानी है उससे मुक्ति मिल जाती है और जो भी आपकी कामना है आर्तिक समरिद्धी की तो आपकी कामना भी प्रोण होती है वैसे तो प्रदोश वुरत के दिन भगवान को सफेद मिठाई का भोग लगता है इसके अलावा खीर का भोग हम लगाते हैं लेकिन कार्तिक तंगी दूर होती है और आपकी कामना चाहे कोई भी हो पुरण हो जाती है जन्म कुणली में मंगल कमजोर है तब आपको यह उपाय जरूर करना चाहिए और जो भोग हम लगाते हैं भगवान को प्रसाद स्वरूप में बाद में इसे ग्रहन कर सकते हैं परिवार क आप जानेंगे कार्तिक मास के नियम क्या होते हैं कार्तिक मास में किस प्रकार से आपको श्नान करना है श्नान दान के नियम क्या होंगे तुलसी पूजन की विधी क्या होगी पीपल की पूजा कैसे करें सारी जानकारी आपको आने वाली वीडियो में मिलने वाली है तो चै ये शिरादी